हाय गाइस, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे saddle point का सोल्यूशन। तो सबसे पहला पॉइंट जो मैं एम्फेसाइज करूंगा वो ये है कि दो saddle point नहीं हो सकते। क्यों नहीं हो सकते उसका वाई मैं आपको बताऊंगा। तो let us से ये आपकी 2D मैट्रिक्स है, ये आपकी 2D मैट्रिक्स है, फाइन। अब let us से इसके अंदर एफ भी और एल भी saddle पॉइंट्स हैं। अगर एफ saddle point है तो अपनी रो का लीस्ट है तो वो सर्टेनली एच से छोटा होगा, और वो अपने कॉलम का मैक्स है तो जे से बड़ा होगा। और एल भी saddle point है तो वो अपनी रो में लीस्ट है तो वो जे से छोटा होगा, रो में लीस्ट है तो वो जे से छोटा होगा, और कॉलम में मैक्स है तो वो एच से बड़ा होगा। अब ये वाली लाइन ऐसा कहती है कि J is less than H, और ये वाली लाइन ऐसा कहती है कि H is less than J। अब दोनों बातें तो सच्ची हो नहीं सकती, इसका एक ही मायने है कि दो saddle point नहीं हो सकते। ठीक है, तो now this is prove कि दो saddle point नहीं हो सकते। तो अब एक बार saddle point निकालने का काम करते हैं वैल्यूज़ लेकर। तो let us से ये हमारा एरे है, हमें saddle point निकालना है। तो saddle point के बारे में खास बात क्या है, वो अपनी रो के लीस्ट होते हैं। ठीक है, तो देखो हम रो बाय रो क्या करेंगे, पहले पूरी रो को ट्रैवल करेंगे और उसमें उसका लीस्ट ढूंढ लेंगे। तो ये पोटेंशियली saddle point है। अब इसको चेक करेंगे क्या तो अपने कॉलम में मैक्स है तो तो पोटेंशियली से पक्का saddle point हो जाएगा, पर ये अपनी रो में मैक्स नहीं है तो ये potential saddle point saddle point नहीं बन पाया। फिर दूसरी रो का लीस्ट ढूंढा, मिल गया। चेक किया कॉलम में मैक्स हो क्या तुम, नहीं हो, तुमसे बड़ा कोई है तो तुम saddle point नहीं हो। इस रो का मिल चेक किया, मिल गया। क्या तुम अपनी रो में मैक्स हो, नहीं हो, तुमसे बड़ा एक है तो तुम saddle point नहीं हो। इससे पूछा तुम्हारा मिनिमम कौन है, ये है। क्या तुम अपने कॉलम में मैक्स हो, हाँ हो, तो तुम saddle point हो, तो ये मिल गया saddle point। ऐसा पॉसिबल है कि एक भी saddle point ना हो, ऐसा पॉसिबल है। आप एग्जाम्पल पास करके देखिएगा, आपको ऐसा एग्जाम्पल मिल जाएगा कि कोई भी saddle point ना हो, मतलब जो अपनी रो के मेन होंगे वो कॉलम में मैक्स नहीं होंगे तो saddle point नहीं मिलेगा। ठीक है, तो उस केस में आपको क्या प्रिंट करना है, उस केस में हमें इनवैलिड इनपुट प्रिंट करना है। वो हमें बता रखा है इनवैलिड इनपुट प्रिंट करना है। तो लाइए इसे कोड अप करते हैं जल्दी से, ज़्यादा है नहीं इसके अंदर। तो हमें नंबर मिला है, नंबर्स मिले हैं और हमें saddle point बताना है, तो हम स्कैनर बना के स्टार्ट करते हैं। ये हमने स्कैनर बनाया, अपने नंबर का इनपुट लिया, 2D array डिक्लेयर किया। Now that we have our 2D array, उसको भर लिया। ये काम हम कई बार कर चुके हैं।
Array of I J equal to scanner dot next int. तो हमारा स्कैनर भर गया। अब हमें क्या करना है, saddle point ढूंढने की कोशिश करनी है। तो सारी रोज़ में लूप लगाया, ये रहा मेरा रोज़ का लूप, ठीक है। अब पर रो मुझे क्या करना होगा, मुझे उस रो का मिनिमम चाहिए होगा और उस मिनिमम को चेक करना होगा कि तुमने कॉलम में मैक्सिमम है कि नहीं है। तो देखिए मैं क्या करूँगा, मैं इस रो के सारे कॉलमों में लूप लगाऊंगा। मैं असल में वो कॉलम आइडेंटिफाई करना चाहता हूँ जो इस रो का लीस्ट कॉलम है। तो मैंने मान लिया कि लीस्ट कॉलम इंडेक्स है ज़ीरो, कि इस रो का सबसे छोटे कॉलम, सबसे छोटी वैल्यू वाला कॉलम ज़ीरो है, ऐसा मान लिया दो मिनट के लिए। और फिर लूप चलाया जे इक्वल टू वन से, J less than array of, basically मैं इस रो का लीस्ट वैल्यू वाला कॉलम ढूंढना चाहता हूँ, ठीक है। अगर आईथ रो के जेथ कॉलम ने आईथ रो के एल सी आई कॉलम से, लीस्ट कॉलम से छोटी वैल्यू होकर उसे डिफीट कर दिया, तो मैं कहूँगा एल सी आई जो लोवेस्ट कॉलम इंडेक्स है वो जे हो गया है। ऐसे ऐसे करके जब मैं इस लूप से बाहर निकलूंगा तो मेरे पास, या मैं इसे बोल सकता हूँ स्मॉलेस्ट जे, स्मॉलेस्ट जे, सबसे स्मॉलेस्ट वैल्यू वाला J, S V J, smallest value J, smallest value वाला जे, ठीक है। तो मैंने स्मॉलेस्ट वैल्यू वाला जे मान लिया जीरो, कि जीरो पे सबसे छोटी वैल्यू पड़ी है इस रो में। फिर मैंने वन से लेकर एरे जीरो डॉट लेंथ तक लूप लगाया। अगर कोई आई जे वाली वैल्यू आई और स्मॉलेस्ट वैल्यू वाली जे से छोटी वैल्यू निकल आती है तो मैं बोलता हूँ स्मॉलेस्ट वैल्यू वाला जे तो ये वाला जे है। ऐसे करके जब मैं निकलूंगा तो मेरे पास जो ये जे आएगा एस वी जे में, इस रो का सबसे छोटी वैल्यू का इंडेक्स पड़ा होगा। अब मुझे उस कॉलम में चेक करना है कि ये अपने कॉलम में मैक्स है कि नहीं, तो अब मुझे दोबारा से लूप लगाना है int k equal to zero, k less than array dot length. अब रोज वेरी करेंगी। अब क्या होना चाहिए, array of k of S V J, S V J मतलब हमने देखो क्या किया है, पता है क्या किया है कि लेट से ये वैल्यूज़ है हमारे पास, ये वैल्यूज़ है हमारे पास। तो हम जब पहली रो को प्रोसेस कर रहे हैं, ये मैं पहली रो को प्रोसेस कर रहा हूँ यहाँ पर, पहली रो के अंदर मान लीजिए ये कॉलम हमारा सबसे छोटा निकला, ये कॉलम हमारा सबसे छोटा निकला, ठीक है। तो अब हम ये कर रहे हैं, ये चेक कर रहे हैं, ऐसे चल रहे हैं। पहले हमने यूं चलते हुए ढूंढा कि सबसे छोटी वैल्यू वाला कॉलम कौन सा है, अब यूं चल के ये देख रहे हैं कि सब इनमें सबसे क्या ये सबसे बड़ा है कि नहीं, या कोई इससे भी बड़ा है। अगर कोई निकला इससे बड़ा, कोई के ऑफ एस वी जे हमारे array of I S V J से बड़ा निकला तो जो हमने ये चूज़ किया था ये saddle point नहीं है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर ऐसे चल के मान के चलूँगा बूलियन फ्लैग इक्वल टू कि हम saddle point खुद को मान के चल रहे हैं, लेकिन कोई के ऑफ एस वी जे हमारे आई ऑफ एस वी जे से बड़ा निकल आया तो मैं फ्लैग को फॉल्स कर दूंगा कि हमसे तो कोई बड़ा निकला है भाई इस कॉलम में, तो हम saddle point नहीं है, ब्रेक, ठीक है। अगर हम बाहर ट्रू लेकर पहुंचते, मतलब हमसे कोई बड़ा नहीं निकलता, अगर हम ट्रू लेकर पहुंचते तो ये वैल्यू थी, हम आंसर प्रिंट कर सकते थे system dot out dot print line, ठीक है। यहाँ पर हम array of I of S V J हम प्रिंट कर सकते थे, ऐसा प्रिंट करके प्रोग्राम को रिटर्न कर देते, टर्मिनेट कर देते, ठीक है। अगर ये लूप इसके बाहर पहुंचता तो हम इनवैलिड इनपुट प्रिंट करते कि भाई नहीं ढूंढ पाए, कि हमें सैल नहीं मिला saddle point. मैं आपको दोबारा समझाता हूँ। देखिए आप कर क्या रहे हैं, पर रो आप एक चीज़ चेक करते हैं, पर रो आप क्या चेक करते हैं, पहले आप पर रो उस रो का लीस्ट निकालने की कोशिश करते हैं। कहाँ कर रहे हैं, पर रो, कि हर रो में ये काम होगा। क्या काम होगा, पहले ये काम होगा। ये काम क्या है, पहली रो में ट्रैवल करे, उसका लीस्ट निकाल लिया, लेट से ये लीस्ट आया तो आपको जे मिल गया लीस्ट। कैसे किया आपने ये, आपने सबसे छोटा इंडेक्स इसको, सबसे छोटी वैल्यू वाला इंडेक्स इसको मान लिया था, फिर आपने यू यू लूप चलाया, जिस जिसकी वैल्यू से छोटी निकली आप एस वी जे को अपडेट करते रहे, तो मान लीजिए ये सबसे छोटा निकला तो आपके पास ये कॉलम हो गया। अब आपने क्या किया, इस पूरे कॉलम में ट्रैवल किया। कैसे, देखिए रोज चेंज हो रही हैं, के चेंज हो रहा है और K of S V J I of S V J से कम्पीट कर रहा है कि इसको इसी से कंपेयर किया, फिर इसको इससे कंपेयर किया, फिर इसको इससे कंपेयर किया, इसको इससे कंपेयर किया, कोई इससे बड़ा निकल आया तो फ्लैग को फॉल्स कर दिया, कोई भी इससे बड़ा नहीं निकला मतलब ये सबसे बड़ा है तो फ्लैग ट्रू का ट्रू रह जाएगा। फ्लैग ट्रू है तो यही अपनी रो में लीस्ट था, अपने कॉलम में मैक्स है, तो ये हमारा saddle point है। अगर फ्लैग फॉल्स हो गया तो हम कुछ करते नहीं, अगली रो पे मूव कर जाते हैं। अगली रो के लिए सेम एल्गोरिथम चलाते हैं कि लीस्ट ढूंढ के कॉलम को चेक करो कि कॉलम में मैक्स हो कि नहीं। ऐसा कभी नहीं हो पाता है, फ्लैग कभी ट्रू रह ही नहीं पाता है, तो हम लास्ट में इनवैलिड इनपुट प्रिंट कर देंगे कि हमें saddle point मिला ही नहीं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा। लाइए इसे सबमिट करके देखते हैं, ठीक है, इसे सबमिट करके देखते हैं। तो लॉग आउट हो गया है, कोई बात नहीं। हाँ जी, दोबारा से सबमिट करके देखते हैं। तो एक्सेप्ट हो रहा है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले सवाल में। Thank you very much.